हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learning with Gautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं class twelfth geography के most VVI subjective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा कि विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि की किन्हीं तीन फसलों के नाम लिखे। विस्तृत अनाज कृषि जो होता है उनके किन्हीं तीन फसल का नाम बताना है। तो विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि के चार फसल या फिर तीन फसल जो है वो निम्नलिखित है। कौन कौन है? तो वो कपास है, चाय है और जूट है। तो कपास, चाय और जूट जो है ये विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि के तीन फसल के नाम है। तीनों को अच्छे से याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कोको के बारे में आप क्या जानते हैं। कोको जो होता है वो क्या होता है, उसके बारे में आप लोग क्या जानते हैं। तो कोको जो होता है एक कृषि उत्पाद है, यानी कोई होता है ना कि फैक्ट्री से उसका उत्पाद किया जाता है, वैसे कोको का जो उत्पाद है वो कृषि से किया जाता है, फैक्ट्री से नहीं किया जाता है। खेती से उस कोको का उत्पाद किया जाता है। कोको से क्या बनता है? तो जिससे chocolate, soft drink, Coca Cola यानी कि इत्यादि बनाया जाता है। इसका उत्पादन जो है ये पश्चिमी अफ्रीका, विशेष अफ्रीका में या विशेषकर घाना में होता है। याद रखिएगा कोको क्या होता है? तो कोको जो होता है एक कृषि उत्पादक प्रोडक्ट है, जिससे क्या बनता है? तो कोको से चॉकलेट बनता है, सॉफ्ट ड्रिंक बनता है जैसे कोको कोला बनता है और इत्यादि और भी चीज़ें बनता है। और इसका जो उत्पादन है, कोको का जो उत्पादन है ये पश्चिमी अफ्रीका में किया जाता है, विशेषकर पश्चिमी अफ्रीका के घाना में किया जाता है। याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय रेलवे की किन्हीं दो मुख्य विशेष समस्याओं को लिखे। भारतीय रेल जो है उसके किन्हीं दो मुख्य जो समस्या, मेन जो समस्या है भारतीय रेल की दो समस्या है वो आपको बताना है। तो भारतीय रेलवे की कई समस्याओं से ग्रस्त है, इनमें से दो मुख्य समस्या है। भारतीय रेल जो है वो कई सारी मुख्य समस्याओं से ग्रस्त है, लेकिन इनमें से जो दो मुख्य समस्या है वो इस तरह से कौन कौन है? तो रेलवे पटरी की चौड़ाई में विभिन्नता और तथा कहीं डीजल और कहीं विद्युत इंजनों का परिचालन। क्या होता है कि रेलवे पटरी का चौड़ाई है उसमें विभिन्नता है, कहीं कहीं पर कहीं पर ज़्यादा चौड़ाई है, कहीं पर कम चौड़ाई है। रेलवे की जो पटरी है उसमें कहीं पर ज़्यादा चौड़ाई है और कहीं पर कम चौड़ाई है। तो ये क्या है? ये पहला समस्या है, ये पहला मुख्य समस्या है भारतीय रेलवे की। वैसे तो भारतीय रेलवे की बहुत सारी समस्या है, लेकिन ये पहला मुख्य समस्या है। और दूसरा मुख्य समस्या है कि कहीं पर डीजल जो ट्रेन होता है वो कहीं पर डीजल से चलता है तो कहीं पर विद्युत यानी कि बिजली से चलता है। उसका जो इंजन होता है रेलवे का वो कहीं पर डीजल से चलता है तो कहीं पर विद्युत यानी कि बिजली से चलता है। तो ये जो दो है ये मुख्य समस्या है भारतीय रेलवे की। वैसे तो बहुत सारी समस्या है, लेकिन ये दो समस्या जो मुख्य है, इस दोनों को आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत के चार नाभिकीय या चार प्रमुख नाभिकीय ऊर्जा केंद्रों के नाम लिखे। भारत के किन्हीं चार प्रमुख ऊर्जा नाभिकीय ऊर्जा केंद्रों के नाम बताने, कौन कौन है? तो भारत के प्रमुख ऊर्जा केंद्रों के नाम निम्नलिखित है, यानी किस तरह से कौन कौन है तो वो देख लीजिए। पहला है तारापुर जो कि महाराष्ट्र में, रावतभट्टा जो कि कोटा के समीप राजस्थान में, कलपक्कम जो कि तमिलनाडु में और नरोड़ा जो कि उत्तर प्रदेश में है। तो ये चार जो है ये क्या है? तो ये भारत के चार प्रमुख नाभिकीय ऊर्जा केंद्र के नाम है। तो चारों को आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। तारापुर में जो कि महाराष्ट्र में है, रावतभट्टा जो कि कोटा के समीप राजस्थान में और कल्प कल्पक्कम जो कि तमिलनाडु में और नरोड़ा जो कि उत्तर प्रदेश में। तो ये चार जो है ना, ये चार भारत के चार प्रमुख नाभिकीय ऊर्जा केंद्र है। इस चारों को आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। और अभी तक आप लोग पीडीएफ नहीं लिए तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं।
अब जो लोग इस पीडीएफ को ले लिए वो लोग तो वीडियो को थोड़ा स्किप करके देखिएगा, समझ गए ना, क्योंकि आप लोग तो ले चुके हैं, लेकिन जो लोग अभी तक इस पीडीएफ को नहीं लिए वो लोग यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग अगर पीडीएफ को लेते हैं तो इस पीडीएफ आपको क्या क्या मिलेगा और कैसे मिलेगा पीडीएफ, तो वो देख लीजिए। इस पीडीएफ आप लोग को सब कुछ मिलेगा। जैसे क्या क्या मिलेगा, तो आपको जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जितना भी चैप्टर आपका पाँच या छः सब्जेक्ट, आपका जो अगर आर्ट्स का सब्जेक्ट होगा उसमें पाँच या छः सब्जेक्ट होगा, उस पाँचों और छः सब्जेक्ट का जो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव हुआ और दोनों आप लोग को मिलेगा। किसी का पाँच सब्जेक्ट भी हो सकता है और किसी किसी का छः जो सब्जेक्ट रहता है एक एक्स्ट्रा में रहता है, तो किसी का पाँच सब्जेक्ट होगा या किसी का छः सब्जेक्ट होगा, तो ये पाँचों और छः सब्जेक्ट का जो पीडीएफ है वो आप लोग को मिलेगा। अब पीडीएफ में मिलेगा क्या क्या, ये तो समझ गए कि पाँच या छः सब्जेक्ट का पीडीएफ मिलेगा, लेकिन पीडीएफ में मिलेगा क्या क्या, इस पीडीएफ में आप लोग को ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों मिलेगा। चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, दस में से ही होगा कोई सब्जेक्ट, उस दसों में से पाँच सब्जेक्ट का आप लोगों का पीडीएफ मिलेगा। और पीडीएफ में आप लोगों को ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों मिलेगा और चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव मिलेगा। जैसे अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग का geography सब्जेक्ट होगा ही, तो हम एग्जाम्पल के तौर पर बता देते हैं कि जैसे geography में क्या क्या रहेगा। अगर आप लोग geography का जैसे पीडीएफ लेते हैं तो आपको geography में टोटल 500 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। अब ये 500 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किस तरह से रहेगा, तो आप लोगों को पता ही होगा कि आपका geography है वो दो खंडों में बटा हुआ है, पहला भाग अलग है, दूसरा भाग अलग है। दोनों भाग में ग्यारह या बारह चैप्टर है, एक एक भाग में ग्यारह चैप्टर है और एक भाग में बारह चैप्टर है, तो दोनों मिलाकर के इक्कीस या बाईस चैप्टर है। अगर आप लोग पीडीएफ को लेते हैं तो जितने भी चैप्टर हैं इक्कीस और बाईस, इस सभी चैप्टर के chapter wise important objective question answer मिलेगा आप लोग को। जैसे पहला चैप्टर से लेकर के लास्ट के चैप्टर तक जितने भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो सब क्वेश्चन आप लोग को चैप्टर वाइज मिलेगा। अब अगर आप लोग जैसे ये तो ऑब्जेक्टिव का बात हो गया, और लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न किस तरह से रहेंगे, यानी कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर किस तरह से रहेगा, तो वो भी देख लीजिए। लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो है आप लोगों को पचहत्तर मिलेगा, वो किस तरह से रहेगा, तो जैसे पहला चैप्टर का जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लघु उत्तरीय प्रश्न या दीर्घ उत्तरीय प्रश्न वो आपको मिलेगा। दूसरा चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है वो आपको मिलेगा। यानी कि चैप्टर वाइज फर्स्ट चैप्टर से लेकर के लास्ट चैप्टर तक चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट आप लोगों को लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न मिलेगा। और ये एक सब्जेक्ट का आप लोगों का पीडीएफ नहीं मिलेगा, जो भी आपका पांच या छह सब्जेक्ट हो उस पांचों और छह सब्जेक्ट का आप लोगों को पीडीएफ मिलेगा। अब पीडीएफ मिलेगा कितने में, तो पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये रखें। पच्चीस रुपये इसलिए रखें ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर ला सकेगा, हर एक बच्चा इस पीडीएफ को अफोर्ड कर सके, इसलिए इस पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये रखें। अब लेना किस तरह से है तो वो देख लीजिए, ये नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पर आप लोग फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर सकते हैं। और फोन पे, गूगल पे, पेटीएम करके आप लोग पच्चीस रुपये जैसे ये नंबर डालिएगा ना आप लोग फोन पे, गूगल पे या पेटीएम में नाम आ जाएगा गौतम कुमार, उसमें आप लोग पच्चीस रुपये भेज करके इसी नंबर पे आप लोग इस पे पच्चीस रुपये जो भेजे होंगे इसका स्क्रीनशॉट इस नंबर पर भेज करके और आपका जो भी सब्जेक्ट हो पाँच या छः सब्जेक्ट उसका नाम आप लोग बता दीजिएगा और आप लोग को जो भी पीडीएफ होगा वो मिल जाएगा। समझ गए, तो इस तरह से आप लोगों को पीडीएफ मिलेगा। अगर आप लोग अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं ना या थोड़ा बहुत पढ़े तो इस पीडीएफ को पढ़ करके आप लोग अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर, बहुत ही अच्छे नंबर ला सकते हैं, अच्छे नहीं बहुत ही अच्छे नंबर ला सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं, आप लोग भी चाहें तो आप लोग भी ले सकते हैं। और जो लोग अपना पूरा सिलेबस को कंप्लीट कर चुके हैं, पूरा पढ़ चुके हैं, तो वो लोग भी इस पीडीएफ को ले सकते हैं। तो वो लोग इस पीडीएफ को लेकर क्या करेंगे, वो लोग इस पीडीएफ को लेकर के देख सकते हैं इसमें जो क्वेश्चन है वो आपसे बनता है कि नहीं, क्योंकि इसमें उसी लेवल के क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में जो जितना क्वेश्चन आएगा ना वो सभी क्वेश्चन उसका नाइन्टी क्वेश्चन जो है वो इसी पीडीएफ से आपको देखने को मिलेगा। जो भी आपका सब्जेक्ट हो, जो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आएगा वो इस पीडीएफ से ही रहेंगे। 99% क्वेश्चन जो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में होगा वो इसी पीडीएफ से रहेगा। अब पूछेगा इतना श्योरिटी क्यों है, तो इसलिए है कि इसमें पीडीएफ पे ऐसा कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छोड़े ही नहीं है जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो। Chapter wise important objective and subjective को ऐड कर दे, ताकि अगर आप लोग इस पीडीएफ को अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में आपके बहुत ही अच्छे नंबर मार्क्स आ सके, बहुत ही अच्छे नंबर आ सके। आशा करता हूँ आप लोग को अच्छे तरीके से अब समझ में आ गया, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। बहुत सारे बच्चे जो है व्हाट्सएप पे ऐसे ही पूछते रहते हैं कि कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, ऑब्जेक्टिव मिलेगा, सब्जेक्टिव मिलेगा, तो आप लोग का सारा जितना भी प्रॉब्लम होगा वो सब दूर हो गया होगा इसमें कि किस तरह से मिलेगा और क्या मिलेगा। समझ गए ना। पच्चीस रुपया बस आपका प्राइस है, वो जो कि इस नंबर बता दे seven nine zero three eight two zero eight nine one, इस नंबर पर आप लोग फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर दीजिएगा और उसका स्क्रीनशॉट इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे आप लोग भेज दीजिएगा, अपना सब्जेक्ट बता दीजिएगा और पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ में बताई दिए ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब रहेगा और इसको पढ़ लेते हैं ना तो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम आपके बहुत ही अच्छे नंबर आएंगे। अब कई बच्चे पूछते रहते हैं कि इसमें से कितना परसेंट श्योर है कि आएंगे ही, तो इस नाइन्टी नाइन परसेंट जो क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम आएंगे ना वो इसी पीडीएफ से देखने को आप लोग को मिलेगा। अगर आप लोग इस पीडीएफ को अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं, ऐसा नहीं है किसी पीडीएफ को लेकर के रख लिए पढ़ना तो है ही नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप लोग इस पीडीएफ को लेकर के बढ़िया तरीके से पढ़ लेते हैं, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम आपको बहुत ही अच्छे नंबर आएगा और जो भी क्वेश्चन आएगा बोर्ड एग्जाम में वो नाइन्टी नाइन परसेंट क्वेश्चन आप लोग को इसी पीडीएफ से देखने को मिलेगा। समझ गए, तो आप लोग इसको लेकर के अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अब बढ़ते हैं अपनी अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत के चार मध्यकालीन शहरों के नाम लिखे। भारत के चार, चार मध्यकालीन शहर कौन कौन है उनका नाम बताना है। तो दिल्ली, हैदराबाद, लखनऊ और आगरा। दिल्ली, हैदराबाद, लखनऊ और आगरा जो है ये भारत के चार मध्यकालीन शहर है। याद रखिएगा मध्यकालीन शहर किसको कहते हैं? मध्यकालीन जिस समय जो जितने मुगल थे उनका दौर था वही शहर, वही समय किसका था? तो मध्यकालीन समय था, यानी कि मध्यकालीन इतिहास जो था वो उसी समय का था। उस समय के जो द्वारा बनाया गया, उस समय के शासकों के द्वारा बनाए गए जो चार शहर थे उनका नाम बताना था, तो वो था दिल्ली, हैदराबाद, लखनऊ और आगरा। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि खनिज आधारित उद्योग से आप क्या समझते हैं? खनिज आधारित जितना भी उद्योग होता है उससे आप क्या समझते हैं? तो खनिज आधारित उद्योग उस उद्योग को कहते हैं जिससे कहीं कच्चा माल के रूप में खनिज का इस्तेमाल होता है, और जैसे कि लोहा इस्पात उद्योग, सीमेंट उद्योग इत्यादि। खनिज उद्योग कहते किसे? तो खनिज उद्योग हम लोग लोहा इस्पात उद्योग होता है, सीमेंट उद्योग होता है, जिसमें कि क्या होता है कच्चा माल तैयार होता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? तो उसी को हम लोग खनिज उद्योग कहते हैं। समझ गए। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि नगरीय जनसंख्या क्या होती है? तो नगरीय जनसंख्या वह जनसंख्या जो नगरों में निवास करती है, गैर प्राथमिक विकास में संलग्न रहती है। नगरीय जनसंख्या की मुख्य विशेषताएं है वृद्धि दर, उच्च घनत्व, उत्सुकता स्तर तथा निम्न लिंग अनुपात। सिंपल सा क्वेश्चन था हमारा कि नगरीय जनसंख्या होती क्या है। तो नगरीय जनसंख्या उसे कहते हैं वैसे लोग जो कि नगर में निवास करते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो नगरीय जनसंख्या कहते हैं। अब नगरीय जनसंख्या के जो मुख्य मुख्य विशेषताएं हैं, जैसे हम लोग कैसे पता कर पाएंगे कि ये शहर है कि नगर है, तो यह शहर नगर शहर है या फिर गाँव है, ये हम कैसे पता कर पाएंगे कि नगरीय सभ्यता यहाँ पर, या फिर नगरीय जनसंख्या यहाँ पर, या फिर ग्रामीण जनसंख्या, ये हम कैसे पता कर पाएंगे? तो नगरीय जनसंख्या के ना कुछ कुछ मुख्य विशेषताएं होती है। कौन कौन सी मुख्य विशेषताएं होती है? तो उसका पहला मुख्य विशेषता होता है कि नगरीय जनसंख्या जो होता है उसमें उच्च वृद्धि दर होता है, उच्च घनत्व होता है, उच्च शिक्षा होता है। वहाँ पर के जो लोग होते हैं नगर के लोग अधिकतर थोड़ा ज़्यादा गाँव के लोग से ज़्यादा पढ़े लिखे रहते हैं। उच्च घनत्व होता है, यानी कि जो वहाँ पर घनत्व होता है, घर जो बने रहते हैं वो सटे सटे रहते हैं, लोग एक एक ही थोड़ी सी जगह में बहुत सारे लोग रहते हैं। लेकिन गाँव में क्या होता है, जैसे आप लोग ग्रामीण जनसंख्या में देखिएगा वहाँ पर बहुत ही फैल फैला फैला जगह रहता है सबका, ज़्यादा ज़्यादा दूर में लोगों का घर रहता है, बहुत ही कम कम लोग रहते हैं। लेकिन शहर में क्या होता है कि एक ही शहर में बहुत सारे लोग रहते हैं। यहाँ की यानी कि क्या रहता है, उच्च घनत्व रहता है, उच्च शिक्षा रहता है तथा निम्न लिंग अनुपात रहता है। तो ये सब क्या रहता है, तो ये सब नगरीय जनसंख्या में होता है। तो आप लोग समझ गए होंगे नगरीय जनसंख्या क्या कहते हैं। तो उस जनसंख्या को कहते हैं जो कि नगर में निवास करते हैं, उसे हम लोग नगरीय जनसंख्या कहते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, दामोदर बेसिन में स्थित चार कोयला खान खानों के नाम लिखिए। दामोदर बेसिन में स्थित जो चार कोयला खान है उनका नाम बताना है, कौन कौन है? तो पहला है झरिया, दूसरा है रानीगंज, तीसरा है बरकनाना और चौथा है विद्यावती। तो ये चार जो है दामोदर बेसिन में स्थित चार कोयला खानों के नाम है। अच्छे से याद रखिएगा, दामोदर बेसिन में स्थित चार कोयला खान के नाम कौन कौन है? तो झरिया, रानीगंज, बरकनाना और विद्यावती। और अगला क्वेश्चन है हमारा कि स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग पर टिप्पणी लिखें, यानी कि स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग जो है वो क्या होता है, क्या है, इसके बारे में आपको बताना है, टिप्पणी लिखना है। तो भारत के महानगरों के बीच समय और दूरी को कम करने के लिए स्वर्णिम चतुर्भुज परम राजमार्ग का निर्माण किया गया था। तो भारत के जो महानगर है उन, उनके बीच समय जो दूरी को कम करने के लिए स्वर्णिम चतुर्भुज परम राजमार्ग को बनाया गया था। जो सड़क है जिसका कि नाम है स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग, इसको क्यों बनाया गया था? तो इसको बनाया गया था भारत के महानगरों के बीच समय और दूरी को कम करने के लिए। इसमें छह गलियों वाले राजमार्ग द्वारा कोलकाता, चेन्नई, मुंबई और दिल्ली को जोड़ा गया। जो स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग है इसके द्वारा किस किस को जोड़ा गया? इसके द्वारा चेन्नई, मुंबई, दिल्ली को जोड़ा गया और कोलकाता को जोड़ा गया। याद रखिएगा, श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ने वाला उत्तर दक्षिण गलियारा तथा सिलचर को पोरबंदर से जोड़ने वाला पूर्व पश्चिम गलियारा इसी परियोजना का अंग है। याद रखिएगा कि स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग जो है ना इसी का अंग है, श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ने वाला और उत्तर दक्षिण गलियारा तथा सिलचर को पोरबंदर से जोड़ने वाला पूर्व पश्चिम गलियारा जो है ये स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का ही अंग है। याद रखिएगा, सिंपल सा क्वेश्चन है कि स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग क्या है, इसके बारे में बताइए या फिर टिप्पणी लिखिए या संक्षिप्त में बताइए। इस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग जो है ना एक सड़क है जिसको बनाया गया था भारत के महानगरों के बीच समय और दूरी को कम करने के लिए, और ये छह गलियों वाले राजमार्ग द्वारा जैसे कि कोलकाता में, मुंबई, दिल्ली में जोड़ा गया। समझ गए ना, ये छह राज्यों को जोड़ा गया, इसको अच्छे से याद रख लीजिएगा। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि झम, मिल्पा और लदांग क्या होता है। झम किसे कहते हैं, मिल्पा किसे कहते हैं और लदांग किसे कहते हैं। तो ये तीनों जो है स्थानांतरित कृषि के नाम है। स्थानांतरित किसे किसे कृषि किसे कहते हैं? तो स्थानांतरित कृषि जो है वो झूमी कृषि को ही कहते हैं। और झूमी कृषि किस, किसे कहते हैं ये आप लोग को ऑलरेडी बता ही चुके हैं कि झूमी कृषि उसे कहते हैं जहाँ पर क्या होता है एक सिंपल सा जमीन रहता है, वहाँ पर क्या रहता है बहुत सारे छोटे मोटे पेड़ रहते हैं, जंगल टाइप का रहता है। वहाँ पर क्या किया जाता है, जंगल को काट दिया जाता है, उसके बाद उसको जला दिया जाता है और उसको छोड़ दिया जाता है, आग लगा करके उस जंगल को छोड़ दिया जाता है। और जब तक बारिश की, हर एक साल जो बारिश की पहली बारिश होती है उस बारिश में क्या होता है, वहाँ पूरा जलाने के बाद राख रहता है, उसमें क्या होता है नमी आ जाती है इस बारिश के बाद, तो उसमें क्या होता है बुआई कर दिया जाता है। बुआई करने के बाद क्या होता है, वहाँ पर फसल आ जाता है, फसल जैसे उपज हो जाता है उसको काट करके वहाँ पर थोड़े दिन के लिए फिर वहाँ पर जमीन को छोड़ दिया जाता है ताकि फिर से जंगल उगे, फिर से उसको काट करके जला दिया जाए, फिर से उस पर बारिश हो और फिर से उस पर फसल हो सके। तो यही क्या होता है, स्थानांतरित कृषि होता है। स्थानांतरित मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरे जगह, यानी कि उसमें क्या होता है कि झूमी कृषि जो होता है उसी को स्थानांतरित कृषि करता है। उसमें क्या होता है कि एक जगह पर जो जंगल रहता है उसको काट दिया जाता है, फिर उसमें बारिश होता है, फिर फसल होता है, फिर थोड़ा दिन के लिए छोड़ देता है, फिर जंगल होता है, फिर दूसरी जगह पर लोग करते हैं फसल, फिर उस वहाँ पर जंगल होता है उसको काट देते हैं, यानी कि जो काटना रहता है फिर बोना रहता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग स्थानांतरित कृषि कहते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन था हमारा कि झप, मिल्पा और लदांग क्या होता है। तो तीनों जो है ना, झप, मिल्पा और लदांग, ये तीनों स्थानांतरित कृषि के ही नाम है। स्थानांतरित कृषि को भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में झूम, मध्य अमेरिका व मैक्सिको में मिल्का और तथा मलेशिया में, इंडोनेशिया में लदांग कहा जाता है। जैसे एक ही वस्तु के या फिर एक ही चीज़ का जो अलग अलग नाम रहता है, वैसे ही झम जो नाम है वो ये स्थानांतरित कृषि, ये तीनों स्थानांतरित कृषि के ही नाम है। उत्तर पूर्वी राज्य में ना जैसे स्थानांतरित कृषि जो होता है इसको झम कहा जाता है। अब मध्य अमेरिका एवं मैक्सिको में इसको ही स्थानांतरित कृषि को ही मिल्पा कहा जाता है और मलेशिया में इसको ही लदांग कहा जाता है और इंडोनेशिया में। तो याद रखिएगा आप लोग इस तीनों को कि झप, मलपा और लदांग जो है स्थानांतरित कृषि के ही नाम है, याद रखिएगा। और ये दस क्वेश्चन का आप लोग अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि इस दसों क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए। आशा करता हूँ आप लोग को ये दसों क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझ में आ गई आ ही गया होगा। और पीडीएफ के बारे में आप लोग को ऑलरेडी ऊपर ही बता ही दिया अच्छे तरीके से कि किस तरह से लेना है। इस पीडीएफ में आप लोग को सब कुछ मिलेगा, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों मिलेगा, पांचों और छह सब्जेक्ट जो भी आप लोग को पांच सब्जेक्ट हो या छह सब्जेक्ट हो उसका पीडीएफ मिलेगा। और पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये है। पच्चीस रुपये इसीलिए ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को पढ़ सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर ला सकेगा। नंबर बताई दिए seven nine zero three eight two zero eight nine one, इस नंबर पर आप लोग फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी करके इसी नंबर पर उसका स्क्रीनशॉट भेज करके अपना सब्जेक्ट बता करके आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं, आप लोग भी ले लीजिएगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी और अच्छे से कर लीजिएगा। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हुआ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।